Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं हैदराबादी रेस्टोरेंट्स में बहुत ही हाई प्राइस में मिलने वाली zurbian mandi की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये टेस्टी परफेक्ट mutton mandi, ये बहुत ही जूसी और इसका जो मटन होता है बहुत ही सॉफ्ट सा होता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसका मटन बना के तैयार करेंगे। तो कुकर में मैंने इसके लिए हाफ कप ऑयल गरम कर लिया है। इसमें दो अनियन को चॉप करके मैंने ऐड कर दिया है। अब ऐड करेंगे टू टीस्पून क्रश की हुई ग्रीन चिलीज़। इसमें बिल्कुल रेड चिली मत डालिए क्योंकि ये रेसिपी में सिर्फ ग्रीन चिली और ब्लैक पेपर डलता है। टू टीस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड करेंगे। अब यहाँ पर मैंने मटन के मीडियम साइज़ के पीसेस ले लिए हैं। ये ये दो किलो मटन हड्डी वाला है, हड्डी वाला मटन ले, इससे जो स्टॉक बनेगा, सूप बनेगा मटन का, वो बहुत ही मज़ेदार बनेगा। अब हाई फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए इसको हमने भून लेना है। इतना भुनना है कि ये जो मटन है इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाए। इस तरह से भुनने से मटन बहुत ही जूसी बनता है। इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून mandi masala powder. Mandi masala powder की रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोडेड है, मैं लिंक शेयर कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप वहां से चेक कर सकते हैं। वीडियो बड़ी हो जाएगी इसलिए मैंने इस वीडियो में ऐड नहीं किया है। हाफ ब्लैक नींबू डाला है मैंने और सॉल्ट टू टेस्ट। अगर आपके पास में काला नींबू नहीं है तो नींबू का जो ऊपर का पीला छिलका होता है उसका आप लेमन जेस्ट भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब इसमें ऐड कर दिया है मैंने नमक और वन थर्ड टी स्पून हल्दी पाउडर। ज़्यादा हल्दी पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं है। अच्छे से सब चीज़ों को मिक्स करेंगे। Two teaspoon black pepper powder add करेंगे, यानी काली मिर्चियों का पेस्ट, काली मिर्चियों का पाउडर, चार इलायची है, चार लौंग है और एक इंच की सिनेमन स्टिक। इन सब चीज़ों को हम पहले मटन में अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ऐड करेंगे पानी। तो दो किलो मटन है तो इसमें हम एक लीटर पानी ऐड करेंगे ताकि हमको अच्छा सा स्टॉक मिले इसका। अब दो एक मैंने यहाँ पे चिकन स्टॉक की क्यूब डाल दी है। ये डालने से फ्लेवर बहुत ही अच्छा आया है। अब हम इसको प्रेशर कुक कर लेंगे छः से सात विजिल होने तक, ताकि मटन जो है वो बहुत ही अच्छे से गल जाए। तो देखिए हमारा फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो गया है रेसिपी का। कितना मज़ेदार मटन का सूप बनकर तैयार है। अब हम बाकी की तैयारी करेंगे। देखिए कितना मज़ेदार ये सूप बना है, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और मटन भी बहुत अच्छा गल गया है। तो अब हम इसको साइड में रखेंगे। अब हम mandi के लिए दूसरी चीज़ें तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने तीन प्याज को अच्छे से फ्राई कर लिया है, जिस तरह से बिरयानी की प्याज होती है उसे, और साइड में निकाल के रख देंगे और थोड़े से dry fruits फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने हंड्रेड ग्राम लिए है, काजू है, बादाम है, काली किशमिश है और पीली किशमिश। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कोई भी dry fruits ले सकते हैं। इनको हल्का सा फ्राई करेंगे तेल में और इसको भी निकाल के हम साइड में रख देंगे। अब हम mandi rice बना लेंगे। mandi rice बनाने के लिए बड़े से पॉट में मैंने हाफ कप ऑयल गर्म कर लिया है। इसमें ऐड करेंगे Two teaspoon olive oil. Olive oil डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आया है, अगर आपके पास में नहीं है तो स्किप कर दीजिए। एक अनियन है बड़े साइज़ की और वन टेबल स्पून क्रश की हुई ग्रीन चिलीज़ है, ये ज़रूर डालें ग्रीन चिलीज़, इससे mandi rice बहुत ही अच्छे बनते हैं। अब मैंने टू टीस्पून गार्लिक और जिंजर को क्रश करके ऐड कर दिया, दो चिकन स्टॉक और एक काला नींबू। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से फ्राई करेंगे। अब ऐड करेंगे टू टेबल स्पून भर के Mandi Masala Powder, तीन इलायची है, चार लौंग है और एक इंच की सिनेमन स्टिक। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाला अब तैयार है तो अब हम इसमें ऐड करेंगे चिकन का स्टॉक। तो एक कप के सॉरी मटन का स्टॉक, जो हमने मटन का स्टॉक बना के रखा है वो ये एक कप के जितना हम इसमें ऐड करेंगे ताकि जो mandi rice है वो मटन के स्टॉक के की वजह से बहुत ही टेस्टी बने। अब हम इसमें एक कप तो ये मटन का स्टॉक है, छः कप हम पानी ऐड करेंगे क्योंकि मैं एक किलो राइस ले रही हूँ तो वो मेरे पास चार कप होते हैं तो उसके हिसाब से सात कप पानी लगेगा। तो एक कप स्टॉक है और छः कप पानी है। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक आप बाद में डालें क्योंकि मटन के स्टॉक में भी नमक होता है और चिकन के क्यूब में भी। अब हमने बासमती राइस को एक किलो बासमती राइस को धो के रखा था पहले से ही, ये इसमें ऐड करेंगे और बासमती राइस के 80 परसेंट पकने तक इसको हम पका लेंगे। एक दो बार इसको हल्के हाथ से बीच में मिक्स कर लें ताकि नीचे से चावल लगे नहीं और सारे फ्लेवर्स चावल में आ जाएं। अब देखिए 80 परसेंट चावल पक गए हैं। थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर ऐड करेंगे और इसको दम दे देंगे चावलों को। तो पाँच मिनट के लिए मैंने लो फ्लेम पर इसे दम दे दिया था। अब एक कोयले रख कोयला रख देंगे छोटी सी प्लेट में और उसके ऊपर डाल देंगे ऑयल और मटन मंदी के राइस को हम स्मोक आउट कर लेंगे। इस तरह से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है मंदी मंदी का। तो अब हमारे राइस भी तैयार हैं, मटन स्टॉक भी तैयार है। तो अब हम zurbian mandi बनाएंगे। थोड़ा सा हल्का सा इन चावलों को ठंडा कर लीजिए। गरम गरम चावल बनाएंगे में आप अगर zurbian mandi बनाने की कोशिश करेंगे तो ये बिल्कुल टूट जाएंगे। तो इनको हल्का सा ठंडा कर लें चावलों को। देखिए कितने परफेक्ट बने हैं चावल। अब देखिए एक बड़ा सा बाउल ले लिया है मैंने, इसमें जितना मेरे पास मटन था उससे वन फोर्थ हिस्सा मैंने मटन ले लिया। इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, one teaspoon black pepper powder add करेंगे, वन टीस्पून Mandi Masala Powder add करेंगे। जैसे कि मैंने कहा Mandi Masala Powder की रेसिपी मेरे चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है, मैं लिंक शेयर कर दूंगी तो आप वहाँ से चेक कर लीजिए ज़रूर। अब हम इसमें ऐड करेंगे तली हुई प्याज, जो हमने प्याज तल के रखी थी वो ये अपने अंदाजे से ही डाल दीजिए। Dry fruits ऐड करेंगे जो हमने फ्राई करके रखे थे, थोड़ा सा कटा हुआ कोतमीर और पुदीना ऐड करेंगे। टू टीस्पून हम इसमें असली घी ऐड करेंगे और one fourth cup fresh cream add करना है। तो मेरे पास में घर की गाढ़ी दही जमी हुई क्रीम है, मलाई है दूध की, वही मैं ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास में ये नहीं है तो अमूल फ्रेश का जो होता है वो वन फोर्थ कप ऐड करिए क्रीम। और इन सब चीज़ों को पहले हम अच्छे से मटन पे मिक्स करेंगे। मटन भी याद रखिए, जब आप ये ज़ुरेबियन के प्रोसेस करेंगे zurbian mandi का, तो मटन ठंडा होना चाहिए, वरना सारा मटन टुकड़े टुकड़े हो जाएगा, पीसेस बन जाएगा।
अब हम इसमें जो हमने मटन स्टॉक बना के सूप रखा है वो वन फोर्थ कप डालेंगे। इसकी वजह से जो mutton mandi का जो टेस्ट आया है Zurbian Mandi का, बहुत ही जूसी आया है, तो ज़रूर डालिए। अब जो राइस हो, है हमारे पास में वो ठंडे हो गए हैं, ये हम इसमें ऐड करेंगे। इतने ही राइस डालना है कि जितने पके हुए एक कप हो, यानी पके हुए चावल बस एक कप हो, इतना ही इसमें हमने ऐड करना है। और इसके ऊपर ऐड करेंगे तली हुई प्याज, थोड़ा सा कटा हुआ कोथमीर, पुदीना और dry fruits. जो हमने dry fruits तल के रखे हैं वो ऐड करेंगे। अब मैंने यहाँ पे एक मैदे की पतली सी रोटी तैयार की है, वो इसमें ऐड इसके ऊपर लगा देंगे। रोटी रखने का मकसद ये है कि जो मटन के जो जो मटन के सारे फ्लेवर्स हो वो इसी में सील हो जाएं। तो रोटी मैंने बना ली है, आप चाहें तो मोटे साइज़ की बना लें, मैंने पतली बनाई है ताकि ये जल्दी से बेक हो जाए। अब इसको चारों किनारों से अच्छे से सील कर देंगे बाउल के ऊपर। अब यहाँ पर मैंने बेकिंग का सेटअप कर दिया है, यानी कि कुकर में नमक डाल के, स्टैंड डाल के पहले से ही गर्म करके रेडी रखा है। ये बिल्कुल ध्यान से रखिए इसमें, क्योंकि ये बहुत गर्म होता है। अब हम इस पर लिड लगा देंगे। तो लिड में हमने इसकी कुकर की विजिल और इसका रबर भी निकाल देना है। अब लो फ्लेम पर हमने इसको सिर्फ पाँच से सात मिनट के लिए बेक कर लेना है, क्योंकि मटन और राइस ऑलरेडी पके हुए हैं, बस हमने इसको दम देना है। जैसे तंदूरी इफेक्ट होता है वैसा आ जाएगा इसकी वजह से। ये बहुत गर्म है तो इसको बहुत ही आराम से इसको निकाल लीजिए और इसके ऊपर की रोटी निकाल देंगे। देखिए कितने मज़ेदार ये राइस बनकर तैयार हुए हैं। ये हैदराबादी होटलों में जैसे मैंने बताया बहुत ही महंगे दामों में मिलती है, मगर बहुत ही अच्छा टेस्ट आया है इसकी वजह से। जो हमने ये ज़ुरेबियन का सारा प्रोसेस किया है इसकी वजह से बहुत ही जूसी, मुंह में घुलने वाली मंदी बनकर तैयार हुई है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए गर्मा गर्म मंदी पर हम ऐड करेंगे तले हुए dry fruits, तली हुई प्याज, थोड़ा सा कोथमीर पुदीना और अब हम इसको सर्व कर देंगे। यहाँ पर मैं आपको राइस बता रही हूँ कि राइस कितने मज़ेदार बने हैं। एक एक दाना बिल्कुल इसका खिला खिला हुआ है और मटन तो बिल्कुल मुंह में घुलने वाला मटन तैयार हुआ है। तो मटन की ये मज़ेदार सी Zurbian Mandi की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको मंदी की रेसिपी अच्छी लगती है, और subscribe कीजिए मेरे channel Pure Cooking को ऐसे ही useful videos के लिए। Thanks for watching. देखिए यहाँ पर मैं आपको मटन बता रही हूँ कितना कितना माउथ वाटरिंग है ये मटन, तो ज़रूर ट्राई कीजिए मेरी mutton mandi की रेसिपी।